नमस्कार दोस्तों, मैं हूं एसपी शर्मा, आप देख रहे हैं green garden channel. Green garden channel में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आप लोगों के साथ गंधराज यानी कि गार्डेनिया फ्लावर प्लांट की केयर कैसे करेंगे, समर सीजन में आप गार्डेनिया फ्लावर प्लांट की केयर कैसे करेंगे, उसका एक अपडेट आप लोगों के साथ मैं शेयर करूंगा। और देखिए मेरे सामने जो प्लांट है बहुत ही छोटा है और आठ इंच का एक पॉट में लगा हुआ है। ये देखिए आठ इंच का एक पॉट में लगा हुआ है ये प्लांट। इसमें कुछ ब्रांचेस है और धीरे धीरे इसमें बर्ड्स भी आते जा रहा है और साथ में फ्लावर भी खिल चुके हैं। ये देखिए, और ये जो फ्लावर है, फ्लावर का साइज़ काफ़ी बड़े है, काफ़ी घना पेटल्स है इसमें, बहुत ही अच्छा फ्रेगरेंस है इसमें। तो समर सीजन में आप कैसे इसका केयर कर सकते हैं, क्या फर्टिलाइज़र देना है और क्या-क्या करना है, सभी आप लोगों के साथ मैं शेयर करूंगा। सबसे पहले तो बात कर लेते हैं, इसमें पेस्ट का अटैक बहुत ज़्यादा होता है, आपको ध्यान रखना है। ऐसा ऐसा पेस्ट का अटैक होता है जो आपको समझ में नहीं आता है, इसमें पेस्ट का अटैक हुआ है। तो क्या होता है, जिस टाइम न्यू लीफ आता है, ये देखिए न्यू लीफ आते हैं वो थोड़ा सा इन्फेक्टेड आते हैं, ऐसे आपको ध्यान रखना है। तो इसीलिए आपको पंद्रह दिन अंतर से एक बार इमिडाक्लोप्रिड, जो कि बायर कंपनी का कॉन्फिडोर नाम से आते हैं, उसको आप वन एम एल एक लीटर पानी में डिज़ोल्व करके इस प्लांट के ऊपर अच्छा से आपको स्प्रे करते रहना है। आप अगर अच्छा से स्प्रे करेंगे तो आपका लीफ अच्छा रहेगा, आपका बर्ड्स भी इतना ही अच्छा हेल्दी आएंगे और बर्ड्स इसके बाद जाके खिल जाएगा। ये देखिए फ्लावर में कन्वर्ट हो जाएंगे। तो इसलिए आपको इमिडाक्लोप्रिड वन एम एल एक लीटर पानी में डिज़ोल्व करके पंद्रह दिन अंतर से स्प्रे करना है। साथ में इसमें फंगस का अटैक भी उतना ही लगता है जितना पेस्ट का अटैक होता है। तो इसलिए आपको फंजीसाइड आपके पास जो भी है, साफ है, बेबिस्टिन है, एम फोर्टी फाइव है, जो भी है आपके पास, फंजीसाइड दो ग्राम एक लीटर पानी में डिज़ोल्व करके इस प्लांट को अच्छा से स्प्रे कर देना है। और अभी समर सीजन होने के कारण आपको शाम की टाइम स्प्रे करना है, मॉर्निंग में आपको स्प्रे नहीं करना है। इसके बाद वाटरिंग कैसे करना है, देखिए ये जो सॉइल है, सॉइल हल्का सा मॉइस्ट होना बहुत ज़रूरी है, बहुत ज़्यादा मॉइस्ट या सॉगी नहीं होना चाहिए। ये देखिए मेरा जो सॉइल है हल्का सा मॉइस्चर है इसमें, ऐसा ही हल्का सा मॉइस्चर बना रहे आपका सॉइल, ऐसे ही आपको वाटरिंग करना है। बहुत ज़्यादा अगर सॉगी कर देंगे ये सॉइल को तो धीरे धीरे ये प्लांट अपना लीफ झड़ा देते हैं और जो बर्ड्स है बर्ड्स भी फॉल हो जाते हैं। और एक बात है, इसका जो डायरेक्शन है, डायरेक्शन चेंज बहुत जल्द जल्द इसका डायरेक्शन चेंज नहीं कीजिएगा। जहाँ पर ये प्लांट रखा हुआ है इस प्लांट को ठीक उसी जगह पर रख दीजिएगा।
आप अगर हर हफ्ते में इसको चेंज करते रहेंगे, इसका प्लेस चेंज करते रहेंगे, जैसे आज यहाँ पर है, एक हफ्ता बाद और किसी स्थान पर आप इसको लेकर जाएंगे तो ये धीरे धीरे स्ट्रेस में आ जाते हैं और इसका लीफ झरा देते हैं और साथ में फूल और बर्ड्स को भी झरा देते हैं। इसलिए आपको डायरेक्शन को चेंज नहीं करना। और अभी समर सीजन होने के कारण हाई टेम्परेचर है, इसलिए इसको आपको सेमी शेड में रखना है। बहुत ज़्यादा धूप, सनलाइट इसको पसंद नहीं है। ज़्यादा सनलाइट में आएंगे तब भी ये स्ट्रेस में आ जाते हैं और इसका लीफ झड़ जाते हैं, बर्ड्स भी झड़ जाते हैं, फ्लावर भी नहीं खिलते। और रही बात आपको जो फर्टिलाइज़र देना है, वो फर्टिलाइज़र के बारे में मैं आप डिस्कस करता हूँ। ये बहुत ज़्यादा ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र को पसंद करते हैं, इनऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र बहुत ही कम पसंद करते हैं। जैसे कि आप रोज़ या हिबिस्कस फ्लावर प्लांट को इनऑर्गेनिक यानी कि केमिकल फर्टिलाइज़र देते हैं, वैसा टाइप की केमिकल फर्टिलाइज़र इसमें कभी नहीं देना। वैसे टाइप की आप अगर केमिकल फर्टिलाइज़र देंगे तो ये प्लांट बहुत जल्द स्ट्रेस में आते हैं और साथ में न्यूट्रिशन को सक करना बंद कर देते हैं और धीरे धीरे लीफ झड़ जाते हैं और प्लांट मर जाते हैं। इसलिए आपको हमेशा ध्यान रखना है, सभी चीज़ बहुत ही अच्छा से देना है अपने को और बिल्कुल याद से देना है, और नहीं तो आपका प्लांट बिल्कुल अच्छा नहीं होगा। और ये जो प्लांट है, ये प्लांट हाई नाइट्रोजन बहुत ही ज़्यादा पसंद करते हैं। जो फर्टिलाइज़र में नाइट्रोजन बहुत ज़्यादा मात्रा में मिलते हैं, उस फर्टिलाइज़र ये प्लांट बहुत ही ज़्यादा पसंद करते हैं। साथ में कुछ माइक्रो न्यूट्रिएंट होना बहुत ही ज़रूरी है। तो आज मैं आप लोगों के साथ ऐसा फर्टिलाइज़र शेयर करेंगे जो ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र है, प्योर ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र है। इसमें दे सकते हैं only for pure organic fertilizer देके इस प्लांट की आप केयर कर सकते हैं, तो आपको केमिकल फर्टिलाइज़र का भी नहीं देना पड़ेगा। और अगर कुछ केमिकल फर्टिलाइज़र भी देंगे तो वो केमिकल फर्टिलाइज़र देके भी इसकी केयर आप कर सकते हैं। आपका प्लांट बहुत ही हेल्दी रहेगा और अच्छा रहेगा, फ्लावरिंग भी करते रहेंगे। जो फर्टिलाइज़र देंगे उसके बारे में थोड़ा सा डिस्कस करते हैं। सबसे पहले ये जो सॉइल है, सॉइल का पीएच मेंटेन होना बहुत ज़रूरत है। गार्डेनिया फ्लावर प्लांट के लिए जो पीएच होना चाहिए सॉइल का, वो पाँच से लेके साढ़े छः तक, पाँच से लेके साढ़े छः तक होना बहुत ज़रूरत है। फाइव टू सिक्स पॉइंट फाइव, इससे ज़्यादा अगर पीएच लेवल होगा तो ये प्लांट का ग्रोथ रुक जाते हैं, अच्छा नहीं होता। इस बात को अपने को ध्यान देना है। चलिए कुछ केमिकल फर्टिलाइज़र के बारे में बताते हैं।
आप अगर केमिकल फर्टिलाइज़र देना चाहते हैं तो आपको एमोनियम सल्फेट लेना है। ये देखिए, एमोनियम सल्फेट के अंदर 20.5% रहते हैं नाइट्रोजन और 23% रहते हैं sulphur. High sulphur ammonium sulphate देने से क्या होता है, सॉइल का जो पीएच है वो धीरे धीरे कम होना चालू हो जाते हैं। तो एमोनियम सल्फेट देने से नाइट्रोजन भी मिल जाएगा, सल्फर मिल जाएगा, तो पॉट में जो सॉइल है सॉइल का पीएच कम हो जाएगा। ये देखिए मैग्नीशियम सल्फेट, इसके अंदर मैग्नीशियम है और साथ में सल्फर है। तो ये सल्फर होने के कारण ये भी कुछ पीएच को डिक्रीज करते हैं, मतलब कम करते हैं। और साथ में लेना है अपने को एसओपी, रेड कलर का पोटाश अपने को नहीं लेना, वाइट कलर का पोटाश लेना है। इसमें 50% पोटाश है, 50% पोटाश के साथ इसके साथ सल्फर है। तो सल्फर क्या करेगा, आपका सॉइल का पीएच को कम कर देगा। और साथ में लेना है ये देखिए SSP, single super phosphate. Single super phosphate के अंदर कुछ फास्फोरस है, कुछ कैल्शियम है और कुछ सल्फर है। सल्फर होने के कारण आपका सॉइल का पीएच हमेशा लो बना रहेगा, एसिडिक बना रहेंगे। तो ये जो चार फर्टिलाइज़र मैंने बताया, ये चार फर्टिलाइज़र अभी हम लेंगे और आप लोगों के साथ शेयर करेंगे। ये देखिए, ये एमोनियम सल्फेट मैंने ले लिए, ये एक ग्राम क्वांटिटी में लिए हैं। देखिए एक ग्राम क्वांटिटी में एमोनियम सल्फेट लिए हैं। और ठीक एक ग्राम क्वांटिटी में हम लेंगे मैग्नीशियम सल्फेट। ये मैग्नीशियम सल्फेट एक ग्राम क्वांटिटी में। एसओपी, ये देखिए पोटाशियम सल्फेट, ये भी लेंगे हम एक ग्राम क्वांटिटी में। ये देखिए एक ग्राम क्वांटिटी में एसओपी पोटाशियम सल्फेट। और जो फास्फोरस है सिंगल सुपर फास्फेट है, इसकी भी हम एक ही ग्राम क्वांटिटी में लेंगे, इससे ज़्यादा नहीं लेना है। ये देखिए, ये इसको एक मिक्स कर लेना, इसको अच्छा से मिक्स कर लेंगे। ये जो केमिकल फर्टिलाइज़र तैयार हो गया, बन चुके हैं। चलिए अच्छा से मिक्स कर लेते हैं पहले। इसको एक बाउल में डाल लेते हैं, फिर मिक्स कर लेते हैं। ये देखिए, ये मिक्स कर लिए। अब ये जो फर्टिलाइज़र है, ये फर्टिलाइज़र अपने को पूरा नहीं देना। ये जो स्पून है, एक ग्राम का स्पून है, इसकी आपको देना है दो स्पून, यानी कि दो ग्राम अपने को देना है। चलिए ऐसा करके ये थोड़ा सा कम है, थोड़ी सी और इसमें डाल लेते हैं। ये देखिए, ये हो गया एक ग्राम।
ये देखिए एक ग्राम और ये दो ग्राम, ये छोटे चम्मच की दो ग्राम अपने को देना है, इससे ज़्यादा नहीं देना है। केमिकल फर्टिलाइज़र में इतना ही देना है। और मल्टीपल माइक्रो न्यूट्रिएंट जो है आपके पास हो, मल्टीपल माइक्रो न्यूट्रिएंट एक बार पंद्रह दिन अंतर से इस प्लांट को स्प्रे कर देना है। दो ग्राम एक लीटर पानी में डिज़ोल्व करके इस प्लांट को शाम के टाइम स्प्रे करेंगे तो ये प्लांट काफ़ी अच्छा रहेगा, हेल्दी रहेगा, कोई भी दिक्कत नहीं होगा। लेकिन आज आप लोगों के साथ मैं कुछ ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र भी शेयर करेंगे जो ये प्लांट को हम देंगे, ऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र। आप अगर केमिकल फर्टिलाइज़र यूज नहीं करना चाहेंगे तो सिर्फ ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र अभी मैं जो बताऊंगा उसको दीजिए। ये देखिए एक चम्मच अपने को नीम खली लेना है, इसके अंदर माइक्रोन्यूट्रिएंट है और साथ में एनपीके का कुछ रेशियो है। इसके साथ दो चम्मच अपने को लेना है कंपोस्ट। आपके पास जैसा भी कंपोस्ट है, वर्मी कंपोस्ट है, लीफ मोल्ड कंपोस्ट है और नहीं तो काउडंग कंपोस्ट है, जो भी हो आपको दो चम्मच लेना है, ज़्यादा लेने की ज़रूरत नहीं है। ये मेरे पास बोन मिल है, मैं एक चम्मच बोन मिल लेंगे। ये देखिए ये मेरे पास बोन मिल है, एक चम्मच बोन मिल लेंगे, एक चम्मच बोन मिल मिला दिए। और ये देखिए हॉर्न मिल है, ये हॉर्न मिल अपने को एक चम्मच लेना है। ये देखिए ये हो गया प्योर ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र। आप अगर प्योर ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र देंगे तो आधा से एक ग्राम आपको एप्सम सॉल्ट इसके साथ मिला के दे देना है। लेकिन इसके साथ ये देखिए हॉर्न मिल में नाइट्रोजन है, इसके साथ फास्फोरस है बोन मिल में, और ये जो कंपोस्ट है, कंपोस्ट में एनपीके सभी चीज़ है लेकिन बहुत ही कम मात्रा में है और नीम खली में भी कम मात्रा में है। तो इसके साथ अपने को और क्या देना है, देखिए पोटाश की कमी है तो पोटाश के लिए आपको देना है ये देखिए बनाना पील फर्टिलाइज़र। आपको बनाना पील फर्टिलाइज़र दो से तीन सौ एम एल तक इस प्लांट में प्रोवाइड करा सकते हैं। चलिए अब ये जो फर्टिलाइज़र तैयार हो चुके हैं, ये देखिए मिक्स फर्टिलाइज़र, एक ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र, ये फर्टिलाइज़र हम दे देंगे इस प्लांट को। ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र आप थोड़ा सा ज़्यादा भी देंगे तो ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र में कोई नुकसान नहीं है, आपका प्लांट को कोई इफेक्ट नहीं होगा, दिक्कत नहीं होगा, आप दे सकते, बिल्कुल आसानी से दे सकते हैं। दस दिन अंतर से एक बार आपको लिक्विड फर्टिलाइज़र तो देना ही देना है, चाहे मस्टर्ड केक फर्टिलाइज़र हो और काउडंग कंपोस्ट से बना हुआ कोई भी फर्टिलाइज़र हो। ये देखिए बनाना पील फर्टिलाइज़र इसमें हम दे देंगे दो से तीन सौ एम एल, तो इसमें पोटाश भी हो जाएगा। ये देखिए ऐसे करके आप अगर फर्टिलाइज़र देते रहेंगे तो आपका प्लांट काफ़ी अच्छा रहेगा, बहुत ही हेल्दी होगा और आपका फ्लावर प्लांट से बहुत ज़्यादा फ्लावर आते रहेंगे। और एक बात मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाहूँगा, आपका सॉयल का पीएच अगर डिक्रीज़ नहीं हो रहा है और आपका प्लांट का ग्रोथ इसके बाद भी बहुत अच्छा नहीं हो रहा है तो आप पंद्रह दिन अंतर से एक बार, ये देखिए, ये कॉफ़ी पाउच है, ये कॉफ़ी पाउच आपको लेना है और इसमें से एक चम्मच क्वांटिटी में, एक चम्मच क्वांटिटी में एक लीटर पानी में डिज़ोल्व कीजिएगा। एक चम्मच एक एक लीटर पानी में डिज़ोल्व करके इस सॉयल में आप पंद्रह दिन अंतर में एक बार दे देना। तो कॉफ़ी से क्या होगा, आपका सॉयल का पीएच कम हो जाएंगे, एसिडिक हो जाएंगे और आपका प्लांट जितनी भी न्यूट्रिशन सॉयल में है सब न्यूट्रिशन ले पाएंगे, सक कर पाएंगे। आज यही तक है दोस्तों। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को मेरा वीडियो पसंद आया है और अगर पसंद आते तो लाइक कर देना, शेयर कर देना और सब्सक्राइब जरूर कर देना। साथ में बेल आइकन को प्रेस कर देना ताकि मैं जब भी कोई नया वीडियो लेकर आऊँ आप तक तुरंत पहुँच सके। Thanks for watching.